शहरी छेत्र के पोश इलाके शास्री नगर अशोग भंडार के समी एक कुए से पुलिस ने गुरुवार को एक व्यक्ति का शव बरामद किया है मुरित्तक की पहचान नहीं हो सकी है मौके पर मौजूद पुलिस अधिकारियों के अनुसार शव करीब एक सब्ता पुराना है और शरीर से दुर्गंद आ रही है मुरित्तक की उमर करीब 40-45 वर्ष के आसपास है जानकारी के अनुसार कुए में कच्रा भरा हुआ है वहीं दिन के करीब 11 बजे कुए के अंदर एक बिल्ली के रोने की आवाज आने लगी इस पर आसपास खेल रहें बच्चों ने कुए में जाक कर देखा तो पाया की किसी की लाश है इसके बाद ततकाल गुमला पुलिस को सूचना दी गई मौके पर ततकाल थाना के SI सुजीत कुमार दलबल के साथ मौके पर पहुँचे और आसपास के लोगों से पूछताज की मौके पहँचान नहीं हो सकी है वहीं पुलिस शफ को निकालने में जुट गई पुलिस अधिकारी ने कहा कि पोस्ट माटम के बाद ही मौत के कारणों का खुलासा होगा अपने राजिस जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें साथी वेल आइकन बटन दबाना ना भूले